पन्ना जिले के कलेक्टर कर्म वीर शर्मा द्वारा पन्ना जिले की जनता को समझाईज दी कहा कि कोरोना वाइरस मध्य प्रदेश में आ चुका है और कभी भी जिले में आ सकता है इसके लिए सभी लोगों को सुचित किया जाता है कि घर से बहार ना निकले और पन्ना जिले के बारडर ही सील करवा दिये गए हैं एक पन्ना जिले की जनता को बहुत ही महत्वकूर्ण समझ लेना चाहिए शाहन अगर से चरंजित बंजारा की रिपोर्ट मैं पन्ना के समी नागरिकों को बताना चाहता हूँ और आभान करना चाहता हूँ कि कोरोना वाइरस का जो संत्रमन पूरे देश-विदेश के साथ में अब हमारे प्रदेश में भी फेल चुका है किसी भी समय पन्ना में भी आ सकता है इतलिए अब सतर्क रहें इसके लिए घर से बाहर ना निकले हमने पूरी जुपन्ना की बॉडर है उसको सील किया हुआ है बहाँ पर 14 चेकपोस बनाए गई है ताकि बाहर से कोई ऐसा इंफेक्टेट व्यक्ति अंदर ना आ सके और उसकी स्क्रीनिंग महीं पर की जा रही है साथ साथ में जो लोग पहले आ चुके हैं या पलायन करके यहां की नागरिक हैं उन लोगों को 100% लोगों को हमने यहां 6000 लोगों को स्क्रीनिंग कर चुके हैं और उनका उनमें यह दी सिंटम्स बाय जा रहा है तो उनकी डॉक्टरी चेकप करके उनको होम आइसोलेशन के लि इस प्रकार के जो लक्षण है सर्दी खांसी और बुखार और सांस लेने में तकलीव जैसे जो लक्षण है उसको हम चेक कर रहे हैं और हमारी लगबग साड़े 400 टीम ग्रामिन और अर्बन एरिया में प्रतेक वाड में प्रतेक गाउं में घूम रही है अभी समय मेरा अग स्वांदी सेवाएं हैं वो देने का प्रयास कर रही है यह एक नया हमने अभ्यान शुरू किया है कि हम आपको घर में ही OPD का काम दे घर में ही आपकी स्वास्त सेवाओं का जो है वो सुविधाएं उपलब्द कराएं इसके अलावा तीस डॉक्टरों की मोबाइल टीम जिन सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें